एक मा ने अपनी बेटी के दोनों हातों को पीछे से पकड़ा और पिता ने बकरा काटने वाले खंजर से अपनी बेटी की गर्दन को धर्द से अलग कर दिया उसके बाद दौनों माबापने अपनी बेटी की डेड़ बोडी के साथ किया कुछ ऐसा कारणामा अगर आप सुनोगे तो आप परिशान हो जाओगे और आप सोचने पर मजबूर हो जाओगे आखिर ऐसा क्या हुआ था इस घटना की पीछे की सचाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा नमस्कार मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरशी बाद चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों यह घटना है उत्तर प्रदेश के मेरट की उत्तर प्रदेश के मेरट में वहां के कबरिस्तान में एक लड़की की सरकटी हुई डैड़ बोडी पड़ी हुई थी लोगों का आना जाना वहां से जब होता है तो लोग देखकर परिसान हो जाते हैं और फिर लोग प्रदेश के पास फौन करते हैं कि जनाब यहां पर कबरिस्तान के अंदर एक लड़की की सरकटी हुई लास्पडी हुई है प्रदेश तुरंत वहां मौके पर पहुँच जाती है और डैड़ बोडी को अपने कवजे में लेती है और उसके सर को ढूणने लगती है पुलिस लेकिन सर कहीं भी ढूणने पर पुलिस को नहीं मिलता है तभी दोस्तों पुलिस उस dead body के फोटो खीच करके जो की बिना सरके थी उसके फोटो वगएरा खीच लेती है पुलिस और उसको post madam के लिए बहिच दिया जाता है दोस्तो उसके बाद पुलिस उन फोटोज को न्यूज पेपर वगेरा में निकलवाती है और इंतिजार करती है कि कोई सायद इस दड़ को पहचान ले लेकिन कोई भी तीन दिन तक नहीं आता है और फिर क्या होता दोस्तो पुलिस उस सब का अंतिम संसकार कर देती है वह मेरी प्रेमिका है उसका नाम है सौनिया जिसकी उमर 18 साल है और उसके माता पिता नहीं उसको मार करके वहां पर फैंक दिया था दोस्तो पुलिस तुरंत एक्सन लेती है और सौनिया के घर पहुंच जाती है सौनिया की जो माता पिताते हुए कुरैसी जात से थे वहां जाकर पहुंच जाती है और उसके माबाप को उठा लेती है पुलिस सौनिया के माबाप से फूस्ताज करती है तो सौनिया की जो मात थी हुए तो उसका तो रोरो का बहुत बुरा हाल था लेकिन जो सौनिया का पिता था उसके माथे पर बिलकुल भी चिंता नहीं थी वो बिलकुल फिरी मैंड था दोस्तो थोड़ी देर बाद उसका पिता कहता है कि हमने ही अपनी बेटी को मारा है क्योंकि साहब हम परिशान हो चुके थे हमारी मान मरियादा आबिजद सब कुछ मिट्टी में मिला दिया था हमारी बेटी ने दरसल घटना ये है दोस्तो जो उस लड़की है लड़की का पिता कहता है कि हम आज से तीन साल पहले मेरट के रिहान गार्डन में रहते थे और वहाँ पर हमारे बेटी थी हमारे पांस बच्चे हैं दो लड़के और तीन लड़कियां सबसे बड़ी लड़की की साधी हो चुकी है और जो सौनिया थी है दूसरे नमबर की लड़की थी दोस्तों उसके बाद वह माता पिता बताते हैं कि सौनिया की मुलाकात पड़ोस में रहने वाले एक लड़के जिसका नाम वसीम होता है जिसकी उमर 20 सार होती है उससे होने लगती है वो दोने एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और इस बात की खबर अभी तक हमें नहीं थी तीन-चार साल गुजरने के बाद हमारी बेटी सौनिया हमें बताती है कि मैं पड़ोस के लड़के वसीम से प्यार करती हूँ और उससे साधी करना चाहती हूँ तब ही दोस्तो जो सौनिया का पिता हुए कहता है कि बेटी हम उससे तुमारी साधी नहीं कर सकते क्योंकि वह हमारी जातका नहीं है हम कुरैसी है वो दूसरी जातका है तो इसलिए वह साधी से मना कर देते हैं लेकिन दोस्तो सौनिया को जिद लगी हुई थी उसी लड़क करके साधी कर लें तो दोस्तों अब क्या होता है अब जो सौनिया होती है अपने घरवालों को छोड़ करके अपने प्रेमी के साथ बोर या बिस्तरा बांद कर घर से भाग जाती है घरवालों को पता चलता है तो घर की जो मानमर्यादा है घरवालों की जो इज़त है सौनिया जो पिता होता है वे कुछ लोगों को लेका सौनिया की तलास में जुड़ जाता है और सौनिया को ढूंड कर ले आता है और लाकर कि सौनिया को कमने में बंद कर देता है और उस लड़के के माबाप से कहता है कि अपने लड़के को काबू में रखो वना बहुत बुरा अंजा होगा दोस्तों अब जो सौनिया का पिता होता है वह समझता है कि मामला ठंडा पड़ जाएगा लेकिन वह मुझ उठा कर चल नहीं पा रहा था उस जगह पर जब भी कहीं भी जाता था तो लोग उसकी तरप कुछ उल्टी निगाहों से देखते थे और यह बात उसको चुब रही थी खल रही थी अब किया होता दोस्तों सौनिया का पिता होता सौनिया के माबाप गरवार को सारा कुछ बेज करके वह दूसरी जगे शिफ्ट हो जाते हैं किराय के मकान में और सोचते हैं कि अब साइध मामला ठल जाएगा लोगों की गंदी नजर हमारे उपर नहीं पढ़ेगी लेकिन दोस्तों जो हौनी को मनजूर होता है वह होकर ही रहता है उनकी बेटी कहा मानने वाली थी उनकी बेटी अभी भी अपने प्रेमी वसीम से लगातार प्रेम प्रिसंगों में थी चुप-चुपके मिल एक दिन क्या होता है लिए और भुह न की हैं मैं भयूट इंजिते हैं उसके अप्रड़। कि हमारी बेटी ने ये काम किया है हमें खाने में कोई नींद की गोली मिलाकर खिला दी है अब जो सॉनिया के माता-पिता होते हैं इंतिजार कर रहे होते हैं कि दोबारा यह पल्ग कब आएगा एक दिन साम को उनकी बेटी सॉनिया उनको चाय बना कर देती है तो उसका पिता स elevation माच्यू मुझन के अंदर नीद्व कि गोलिया इसलिए उसका प्रता और उसकी उसकी मा उस चाइक को गमले में डाल देते हैं और पीने का ढ़ूंक करते हैं यानि कि जैसे कि उन्होंने छाइप टी ली ऊस ऊदूत ही dorad में वो सारे बेन भाई वहां पर गए होगे थे घर में सिर्फ सौनिया और उसके दो माबाप थे और दोनों माबापों को उसने चाय में नसीली दवाई मिला कर पिला चुकी थी वह समझ रही थी कि यह गहरी नीन में सो चुके हैं और दोस्तों रात को दो बजे सौनिया अपन पहुंचते हैं वहां जाकर जैसे ही पहुंचते हैं तो वसी महां से एकदम से फरार हो जाता है और अब सौनिया को पकरकर उसका पिता जमीन पर डाल लेता है और बखरे काटने वाले गंडासे को लेकर आता है सौनिया की माँ उसके हाथों को पकरती है और सौनिया का पिता हमसे यह कांड करवा दिया उसके बाद जो सौनिया का पिता होता है डेड बोडी को घसीट करके बाथरूम में ले जाता है और डेड बोडी को और सर को दोनों को अच्छी तरह से दोता है सारा खून बह जाता है, साफ हो जाता है उसके बाद कट्टे में भरकर उसके धड़ को साइकल पर रखकर और पास के समसान घार में फैंक आता है और उसके बाद जो सर होता है उसको पास में बहने वाले नाले में उसको फैंक देता है और दोस्तों पुलिस को यह मामला सारा कुछ पता चल जाता है पुलिस उस साइकल को बरामत करती है और उस हासिये को बरामत करती है जिससे उस व्यक्तिन अपनी बेटी का सर काटा था पुलिस उनको अरेस्ट करके उनको जेल में भेज दे जाता है और जो मा होती है उस लड़की की वए तो बार-बार बार यह कह रही थी कि हम अपी बेटी को मारना नहीं चाहते उन्होंने हमारी इतनी बेज़ज़ती करवा दी थी हमारा जीना मुस्किल हो गया था इसलिए हमने उसको मार डाला दोस्तों पुलिस उनको औरेश्ट करके जेल में बेज़ दीती है उनके उपर मुकदमा दाज किया जाता है और अब मामला कोट में है तो दोस्तों आप यहां पर क्या कहना चाहोगे क्या उन दोनों माबाप ने सही किया यह जो डिसीजन था यह सही था वो अपनी इज़ज़त बचाते हुए सहर सहर घूम रहे थे और फिर भी उनकी लड़की नाक कटवाने पर तुली हुई थी तो क्या उस माबाप ने सही किया या फिर वह लड़की अपनी जगह पर सही थी कि उसने प्यार किया था आपको क्या लगता है आप अपनी आए कमेंड बॉक्स में लिख सकते हैं दोस्तों में बारबार कहता हूँ कि जो ये अवैस संबंध होते हैं इनका जो अंत होता है बहुत ही खौपनाक होता है अपने आपको समभाल कर चलें अपने माबाप के सानिद्य में चलें क्योंकि माबाप की इज़्जत आपकी इज़्जत होती है जब आपके एक कर्तूत के कारण माबाप की इज़्जत निलाम हो जाए तो आप कैसी ओलाद हैं ये भी आप सोच सकते हैं ये भी सोचने वाली बात है तो कभी भी ऐसा कर्तिय ना करें जो अपने परिवार वालों के मान सम्मान को ठेश पहुचे और अपनी जान पर बनाए और हस्ता खेलता परिवार बिखर जायत इनकों की तरह है तो हमेशा सोच समझ कर अपने जीवन में काम लें और आगे बढ़ें दोस्तो ऐसी घटना के उपर मैं वीडियोज बना कर लेकर आता हूँ अगर आपको हमारी वीडियोज अच्छी लगती है तो प्लीज इनको सेर जरूर कर दिया करें हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे अगला प्रोग्राम में वह जल्दी फिर से लेकर आओंगा किसी सची घटना के उपर तब तक आप खुश रहें साबधान रहें रिष्टों की आमियत को समझें माबाप के आनत्म सम्मान की तरफ ध्यान दें और माबाप भी अपने बच्चों की तरफ थोड़ा सा ध्यान दें जैहंद जैवार